तो आज हम बात करने वाले हैं अडानी पोट्स के बारे में अडानी पोट्स के आज रिजल्ट आ चुक है इस वीडियो में हम लोग उसके रिजल्ट का पूरा कम्प्लीट अनलेसिस करेंगे फंडामेंटल इन्वेस्टर प्रेजंटेशन पूरे कम्पनी के बिजनिस को समझेंगे उनकी फिनेंशल परफॉर्मेंस क्यों क्यों वाई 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 बैस टार्गेट प्राइस क्या रहनी चाहिए बाई सेल होल्ट चॉर्ट टर्म लॉंग टार्गेट टेकनिकल एनलेसिस और जो अभी लेटेस्ट बिजनिस अपडेट्स आये हैं और बहुत सारी वेलुएशन वगेर हैं डेप्ट कितना बड़ा है पी रेशो पी बी रेशो कितना है सारी चीज़े हम लोग यहां पर अडानी पोर्ट से रिलेटेड जान लेंगे साथ ही में मैनेजमेंट के कुछ इंपोर्टेंट या पर कॉनकॉल के अपडेट्स आपको यहां पर आने के बाद देंगे अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को जरूर दबाएं सभी तरह के स्टॉक टिप्स और कम्प्लीट फ से नहीं जुड़े हैं जो टेलिग्राम पर जा पर 24 इंटू 7 अर्ट सभी तरह की न्यूज अपडेट हो जाती ऑटमेटिक फीड के तुरू एक सौफ़वेर के तुरू तो आप अभी भी जुड़ सकते हैं बीट दे स्ट्रीट आप सर्च कीजिए नहीं तो लिंक इन डिस तीन तरह के काम करती है Logistics, Ports और O&M और यहां पर उसके अलावा एक जो काम करती है वो है यहां पर SEZ का तो तीन इनके बिजनिस है SEZ, Logistics फिर यहां पर Ports और O&M, O&M का मतलब क्या होता है, Operation and Maintenance का काम करती है Basically किसी और को यहां पर Services देती है, मान लीजिए अगर किसी और के पोर्ट में कोई खराबी है या किसी का Maintenance करना है तो यह सारी काम करती है तो यह चार इनके business segment है, ठीक है, तो अभी cargo volume अगर आप देखोगे तो MMT का यहां पर मतलब है 247 MMT की यहां पर जो growth देखने हो मिली 11% growth है जो की बहुत ही decent है और share price से तो बिल्कुल match नहीं करती है अगर आप देखेंगे share price में कितनी तेजी आई है बट यहां पर handled cargo volume की growth है वो इतनी ज्यादा नहीं है यह है million metric per ton ठीक है, यह million metric ton है वहीं पर container volumes है यहां पर 7.2 TUs है TUs का मतलब एक तरीके का यह वो होता है, basically जो अपना port में वो जो पूरा container होता है उसको यहां पर TU में गिना जाता है, basically length into breadth into height के यहां पर तरीके से इसको 1 TU माना जाता है तो इसका कुछ particular होता है, basically आप container की यहां पर एक तरीके से quantity समझ लीजेए इसको measure करने का काम होता है, container volume 7.2 million रही है जो कि यहां पर अगर आप देखो कि market share improves by 5% से 14% ठीक है, market share में improvement देखने को मिला है, हाली में इन लोग ने, जो इनका main port है, khandla port उसने जवाल नाल नहरू port, जो इंडिया का सबसे बड़ा port था, उसको पीछे छोड़ दिया है, in terms of यहां पर volume handle जब है, total revenue company में 6% की growth देखिए, 1250, 1550 करोड का revenue, 8000 करोड का EBITDA है, 7% की growth है, PBT में 48% की growth, और PAT के अंदर 33% की growth, free cash flows यहां पर अगर आप देखोगे, 5800 करोड के यहां पर free cash flows generate किये, 47% की growth है, net debt to, अगर आप यहां पर EBITDA का ratio देखोगे, तो यहां पर improve हो गय यहां पर पहले 3.4 था, तो यहां पर overall basis पर यहां पर company की जो debt की position है, यहां पर अगर आप देखोगे, पिछले 6 महीने से अभी के 6 महीने में यहां पर बढ़िया रही है, वहीं पर एक important बात में बताना चाहूंगा, कि यहां पर अगर आप देखोगे, तो यह जो company है, free cash flows म है, cargo की volume यहां पर दे रखी है, यह पूरा का पूरा जो comparison है, यह why on why basis पर किया जाता है, सभी companies why on why basis पर करती है, लेकिन हम लोग financials में जाके, यहां पर Q on Q basis पर भी करेंगे, चलिए, अगर आप देखते है cargo volumes Q4 के लिए, अगर आप देख रहे है यह result, तो Q4 में अगर आप देखो के port EBITDA margin जो है, वो 64% है, जो पिछले अगर आप देखेंगे, यहां पर अभी पिछले 64% सब यहां पर 69% आगया है, वही पर एक important बात है कि पैट के अंदर 288% की growth है, जो की बहुत ही शानदार है, यहां पर company ने अगर आप देखो के, तो यह gain भी बुक किया है, foreign exchange gain company को करीबन 24 करोड रुपय का, तो यह सारी चीजे, overall हम लोग को देखना पड़ेगा, कि यहां पर जो analyst के expectations थी, वो कितनी थी, और उच्छे यहां पर भी सारी चीजों को देखना पड़ेगा, company ने दो तरह के port यहां पर acquire किये, एक तो Krishna Patnam port और गंगा वरम port, यह basically company ने अभ लोग ने port acquire करके, यहां पर यह सारी चीजे कर लिए, उसी के अलावा, अब यह इनकी पूरी की पूरी यहां पर जो acquisition हो चुका है, और यहां पर अगर आप देखोगे, तो यह इनका 25% stake खरीद लिया, और इसके अंदर 100% stake खरीद लिया, तो कुल मिला कि दौनों port इनके हो चुके, उसी के अलावा, यहां पर कृष्णवरम port और यह जो दौनों port है, यह दौनों इनकी holy on subsidiary बन जाएंगे, जब यहां पर इनकी जो completion deadlines है, Q1 FY22 और Q3 FY22 में, वही पर अगर आप operational highlights की बात करते हो, तो यहां पर आप आप देखेंगे, इनका जो market share है, यहां पर 11% से बड़ा है, और जिसके पीचे रीरन है, 16% container growth और 9% growth in dry bulk cargo, dry bulk cargo का मतलब होता है, basically जो gay हूँ और वो इस तरह के जो सामाहन होते हैं, dry bulk, bulk में ले जाए जाता है, उसके अंदर जो growth देखने मिली है, वही पर यहां पर जो अपना MMT में है, अगर आप cargo cargo volumes देखते है, 247 MMT है, market share अभी यहां पर अगर हो, अगर आप देखोगे, तो 25% हो चुका है, और यहां पर 4% के यहां पर gain देखने को मिला है, तो यह सारी चीजे हैं, वही पर अगर आप बात करते हैं, यहां पर coastline यहां पर अगर आप देखोगे, across the coastline, यहां पर east coast के अंदर, यहां पर 42% से growth द के पास east के अंदर इतने ports नहीं थे, बट अभी company ने recent में acquire किये हैं, तो यह सारी चीजे हैं, उसी के अलावा, company का 7.2 million TUs का जो यह है, इसके अंदर यह highest ever है, और यहां पर अगर आप देखोगे, तो जो total market share है, 41% यहां पर यहां पर कंपनी ने अचीव कर लिया है, और मू ने यहां पर कितने handle किया है, तो यहां पर इन लोग ने 5.66 million TUs किया है, which is almost nearly 1 million TUs more than JNPT, JNPT के TUs जो थी, उसको volume को पीछे चोड़ जोड़ जिया है, JNPT बहुत बढ़ा port है, मही पर अगर आप देखोगे, यह company ने इसके पीचे जो reason बता है, JVN acquisitions को यहां पर खरीद है, मही पर अगर आप देखोगे, अगर हम बात करें, in FI23, 10 new container services were added, अगर आप देखोगे, container services में 10 new container services add की है, 4 mundra में की गई है, 2000 कटुपतली और NOR के अंदर करी गई है, अब यहां पर अगर आप देखोगे, तो total 8 lakh TUs, basically 8 million TUs का यहां पर company का target है, अगले साल के लिए, मही अगर आप देखो, मूंद्रा पोर्ट इनका सबसे बड़ा पोर्ट है, largest commercial port in India है, जिसके अंदर यहां पर 144 mmT का यहां पर, अगर आप देखोगे, तो handle quantity 18% की growth है, तो यह सारी चीज़े है, मही पर अगर हम बात करें, given this performance, the gap between मूंद्रा पोर्ट and कार्णला पोर्ट, the second largest port, has further widened, moon report जो है, यहां पर अगर आप देखोगे, 23% यहां पर आगे निकल चुका है, मही पर अगर हम देखोगे, धमरा पोर्ट जो इन लोग ने खरीदा है, उसके अंदर 9% की growth देखने को मिली है, और उसका volume 32 mmT रहा है, इनकी जो एक subsidiary Adani Logistics Limited, वो Flipkart के साथ एक major partnership करी है, और यहां पर अगर आप देखेंगे, तो वो Flipkart के लिए यहां पर एक fulfillment center बनाएगी, 5,34,000 square feet का, और एक data center बगेरे भी बनाएगी, जिसके अंदर 10 million sellers की inventory को रखा जाएगा, और यह operational होगा Q3 22, यानि मतलब अगर आप देख लिए Q3 2022 तो अभी इस quarter 3 के अंदर होगा, और उसी के अलावा यहां पर company इस से पच्चिस सो यहां पर लोगों की jobs को generate करेगा, यह बहुत बड़ा यहां पर significant partnership है Adani Logistics के लिए, जो कि यहां पर company ने complete कर लिए, basically अगर आप देखोगे, दौनों segment, port में अगर आप देखें, गंगावरम port खरीदा, कृष्टा पत्नम इस से पहले भी यहां पर company ने एक दो बड़ी companies के साथ यहां पर already partnership करी थी, तो यह सारी चीज़े और यहां पर company flip card जैसी बड़ी-बड़ी high tech companies के लिए data center भी बनाएगी, data center का मतलब होता है, जहां पर बड़ी-बड़ी companies अपने यहां पर storage और अपना backup रिखती है, उसे data center क पहा जाता है, तो अगर हम यहां पर financial highlights की बात करें, तो लगबग यहां पर यह सारी चीज़े हम लोग already discuss कर चुके, 6% की growth है यहां पर अगर आप देखोगे, तो और वही पर अगर आप यहां पर 12% की growth है, port revenue के अंदर, वही पर EBITDA margin की बात करें, logistics business में 24% कर रहा है, और अ चलेंगे इसके बाद investor presentation पर और जानेंगे company के पूरे detail insight, देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, यह जो comment है, बहुत ही अच्छा है, और यहां पर बहुत सारी detail insight है, सबसे पहले यहां पर अगर आप देखो, 4% का revenue बढ़ा है, company ने बोला है, मुनरा port यहां पर largest commercial port बन चुका है, EBITDA margin 1% से increase होगे, port के EBITDA 70% रह गए, company ने यहां पर 4 port खरी देते, कृष्णपटनम, गंगावरम, डिग्गी port और एक सरगुयाई rail line खरी दी, जो की 26 करोड रपय के लिए खरी दी, अगर आप देखें, company का portfolio 13 port का हो चुका है, वहीं पर अगर आप terminal में जाने वाली है, यहां पर कॉलंबो के अंदर, जो की श्रीलंका के अंदर है, logistics business के अंदर, company काफी अच्छा, यहां पर देखने को मिला है, mainly यहां पर अगर आप देखोगे, तो यहां पर mines बगएर जो होती है, cement बगएर की, तो उससे यहां पर transportation के ठेके मिले हैं, company को, महीं पर company ने यहां पर, अगर आप देखोगे, तो बहुत बड़ा बयान दिया है, अगर आप देखो, तो यहां पर, यह grade A warehouses बनाएगी, और यहां पर e-commerce sector के अंदर, यहां पर company जाने वाली है, और यहां पर company बोलती की, 30 million square feet के साथ, हम लोग next 5 years के अंदर, यहां पर largest player बन जाएंगे e-commerce logistics के अंदर, तो यह बहुत important comment है, और उसके अलावा, यहां पर company ने थोड़ी बहुत railway lines की, जो subsidiaries है, मतलब जितनी भी railway assets है, वो यहां पर company ने एक नई subsidiary के अंदर डाली है, और इसी के साथ company ने यहां पर first private sector railway track asset company create करी है, जो कि यहां पर एक काबिले ता 10 MMT यहां पर जिसके गंगावरम port के यहां पर included किये गए है, और वही पर जो revenue की लिए, अगर हम देखे, consolidated revenue जो company का बोलना है, जो अभी 12,000 करोड के लगबग चल रहा है, वो यहां पर company का outlook है, 16,000 करोड का यहां पर range है, और EBITDA margins अगर हम EBITDA देखे, जो 10,000-10,700 करोड तक यहां पर achieve करना है, यहां पर by FI, अगर आप 20% यहां पर growth देखने को मिलेगी by FI 2025, तो यह सारी चीजे, overall यह जो comment आओ बहुत important है, और यहां पर company ने, अगर आप देखेंगे तो बहुत बड़ी-बड़े assets करीदे हैं, अब सबसे पहले हम लोग यहां पर Q on Q basis पर company के financials क देख लेते हैं, जो बहुत important है, चलिए, तो यहां पर आजाता है एक important update, Q on Q basis से company की performance के बारे हम पता पड़ता है, अगर आप देखो कि, total income में यहां पर fall देखने को मिला है Q on Q basis पे, profit, अगर आप देखते, profit after tax, profit for the period, उसमे भी fall देखने को मिला है, यह दो important update है, जो मैं आ finance cost बढ़ गई है, बट अगर आप देखोगे, तो यहां पर company बोलती की debt वगरे increase हो गया है, बट यहां पर decrease हो गया है, but finance cost बढ़ रही है, तो यह सारी चीज़े, अगर आप EPS देखते हो, तो 6.34 रुपीज का EPS है, overall यहां पर आप देखोगे, तो 24 रुपे का EPS है, यहां पर पूरे FI 21 के लिए, तो अगर यहां पर मैं अगर आपको बता दूँ कि basically कुछ नहीं है, बलकि यहां पर company की performance Q on Q basis पे खराब रही है, debt वगरे की और बात कर लेते हैं, अब यहां पर balance sheet से अच्छा हमें और कहीं कुछ नहीं मिल सकता, यहां पर अगर आप देखते हैं तो borrowings, अगर आप gross borrowings को देखते हो ना तो यह borrowings काफी तेजी से बढ़ी है, यहां पर 26,000 से 32,000 की borrowings बढ़ गई है, और other financial liabilities में भी यहां पर एक steady growth देखने हो मिली है, तो यहां पर करीबन 32,000 क्रोड की यहां पर company के पास borrowings है, जो हम लोग को देखना चाहिए कि company borrowings कैसे बढ़ रही है, यहां पर अगर आप total यहां पर net worth देखते हो, company की तो 32,000 क्रोड की net worth है, जो कि यहां पर पिछले साल से काफी बढ़ी है, company ने यहां पर मैं आपको बता दू, 5 रुपे का dividend भी announce किया है, तो यह सारी चीजे हैं, अब हम आजाते हैं investor presentation पे, और बात करेंगे कुछ और ज्यादा highlights के बारे में, यह देखे, यह basically पूरा Adani Group का structure है, कैसे company क्या क्या काम करती है, Adani, यहां पर अगर आप देखो गे तो यह इसमें सारी company आ गई है, अगर आप Adani Green Limited देख लो, Adani Total Limited देख लो, फिर यहां पर ATGL, Adani Total Gas Limited, फिर यहां पर AEL, Adani Enterprise Limited है, जो इन Water, Data Center के लिए, अलग-अलग company आ है, तो यह Adani Enterprise का business है, APSEZ का क्या क्या business है, Transport and Logistics का business है, और एक इन लोग ने जो 100% यहां पर, एक वो SRCPL बनाया है, और यह सारी चीजे है, तो यह basically पूरा Adani Green का structure है, जो कि आप देख सकते हो, और अगर आप देखेंगे, तो यह NQXT क्या है, तो North Queensland Export Terminal Limited है, तो यह सारी चीजे हैं, वही पर अगर आप देखोगे, B2B, B2C business में यहां पर अगर आप देखोगे, तो shift किया गया है, Adani Total Gas यहां पर, अब यहां पर Q Geographies में आ गया है, AE, ML अगरे, यहां पर इन लोग ने shift किया गया है, B2B से B2C मतलब अब कस्टमर से ज industry के अंदर 5% की growth है, और इनके अंदर 12% की growth है, ठीक है, मही पर अगर आप यह renewable, capacity, transmission और यह gas वगरे के business को हम लोग, जब हम इनका analysis करेंगे, तब देखेंगे, यह basically हर बार सेम रहता है, जो company हर बार बताती है, अगर आप देखोगे, all listed entities का यहां पर जो liquidity coverage ratio है, वो 1.2 से 2X है, बट अडानी group के लिए मैं आपको बता दू कि company के लिए सबसे बड़ी problem रहती है, उनकी यहां पर एक तो debt और यहां पर promoter shareholding पर pledge, तो यह सारी चीज़े, अगर आप APSEZ का पूरा यहां पर देखना चाहते हो, तो यह देखे, यह इनके ports वगर हैं, यहां पर अलग-अ port trip से यह business होता है, तो Tata Steel और धामरा port के बीच में जो business है, वो इस तरीके से किया जाता है, उसी के अलावा company यहां पर अगर आप देखोगे, private transport utility है, और यह कैसे काम करती है, यह इनका land bank है, फिर वहां पर यहां पर integrated logistics company है, यह port gate है, और यह port है, और यहां पर यह सारा electricity power generation का काम होता है, यह पूरा integrated approach के खारण company यहां पर एक बहुत बड़ा business create कर सकती है, यह company के total यहां पर ports की locations है, जो आप देख सकते हो, अभी अगर आप देखेंगे 12 port हो गए, बट company के management ने 13 port किसको गिना है, मैं आपको बता देता हूँ, जो गंगा वरम port है, उसको यहां पर not included यहां पर लिखा है, बट current अडानी ने उसको गिना था, तो वो खरीद लिया है, बट उसको गिनना बाकी रह गया, logistics park 5 हो गए, train total 60 है, 620 km का railway track है, 498 mmT की capacity है, अगर आप देखोगे, तो यह सारी company के total ports है, जहां पर यह सारे port आचुके है, बल्ट टर्मिनल्स बगेर है, औ यहां पर other तरह के logistics parks, और यह सारी चीजे है, तो यह basically company का पूरा यहां पर चिट्टा बिट्टा है, देखिए, मैंने जैसे की बोला था कि west में लोग का business जादा भारी होता है, तो यहां पर अगर आप देखोगे, तो west के अंदर यहां पर, अगर आप देखते हैं, 335 mmT की capacity है, और यह सारी चीजे है, और east के अंदर यहां पर 163 mmT की capacity है, अगर हम highlights की बात करते हैं, यहां पर, तो highlights में, मैं आपको बता देता हूँ कि, चलिए, highlights की बात करें, तो यहां पर EBITDA margin में increase हुआ है, जो हम लोग देख चुके हैं, अनिंटरप्टेड यहां पर अगर आप देखोगे, तो यहां पर market share वगएरे बढ़ चुका है, मूंदरा, पावर पोर्ट और यह सारी चीजे हम लोग discuss कर चुके हैं, ग्रोथ वगए कारगो वॉल्यूम्स में अगर आप देखेंगे, तो 11% की इन लोग ने ग्रोथ दिखाई है, इस साल के अंदर और वही पर ओवरॉल इंडस्ट्री ने 5% की ग्रोथ दिखाई है, और यह सारी चीजे, वही पर अगर आप देखोगे, तो यह जो blue वाला है, यह container ग्रोथ है, तो यह अडानी, अगर आप देखेंगे, APSEZ यहाँ पर कितना परसंट ग्रोथ है, और अगर आप यह भी सब चीजे देख सकते हैं, टोटल कारगो और उसका पूरा चिट्टा बिटा दे रखा है, तो अगर आप यह देख लीजिए, वही पर अगर आप देखेंगे, अगर आप देखें, सिक्वेंशिल यहाँ पर कंटेनर वॉल्यूम में भी सेम चीज है, 17% की ग्रोथ है, और इंडस्ट्री ग्रोथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 7% है, तो इंडस्ट्री को यहाँ पर 2.4x ग्रोथ से बीट किया है, वही पर अगर हम यह टोटल यह ट्राय लिक्विड कंटेनर जो कि हम लोग को इतना जादा देखना नहीं है, अगर आप देखें, इंक्रिमेंटल कार्गो पोर्ट वाइस यहाँ पर देख लीजिए, कैसे काम हुआ है, मून्डरा पावर पोर्ट ने कितना है, देखें, यह FI 22 का है, अब यह FI 21 का है, तो कैसे कैसे ग्रोध ही है, तो कृष्णा वरम पोर्ट से सबसे बड़ा ग्रोध देखने मों मिली है, बाकि यहाँ पर दहेज ने नेगेटिव परफॉर्म कि है, हजारिया नॉर्मल परफॉर्मेंस है, हजारिया में पोर्ट का अभी यहाँ पर तेजी से बढ़ना, क्यों हम लोग यहाँ पर ज्यादा डिसकस नहीं करना चाहेंगे क्योंकि इससे ज्यादा वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा महीं पर अगर आप देखो गे तो cargo volumes की जो अगर आप देखेंगे यह sticky cargo की यह volumes है जो अपने को इतने देखना नहीं है बाकी operational performance वगर हम लोग already देख चुके हैं यह सारी चीज़े logistics, revenue, EBITDA वगर है यह सारी free cash flows भी देख चुके है operating revenue में आप देखिए यह अच्छा चार्ट है यह कैसे कैसे company का business बड़ा है यहाँ पर segment wise performance अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ports की performance है logistics, O&M और others तो यह सारी चीज़े है वही पर company की debt profile में already बता चुका था कि company के जो gross debt है वो यहाँ पर बढ़ गया है वो यहाँ पर company ने बताया है और यह कैसे हुआ है वही पर जो अगर आप देखोगे gross debt और net debt और average maturity जो है यह average maturity मतलब क्या है पहले जो company की maturity पाथ साल में यह debt का repayment होने वाला तो अब यहाँ पर 6 साल में करना पड़ेगा वही पर net debt अगर आप figure देखते हो तो net debt का figure भी company का बढ़ गया है net debt मतलब debt minus cash को अगर minus कर देते तो यह सारी चीज़े हो जाती है उसी के अलावा यहाँ पर 5 साल से ज्यादा कितनी maturity है और 5 साल से कम कितनी है तो यह पूरा maturity profile है कितने कितने साल में यहाँ पर debt company की due होगी यह ज्यादा important factor है उसी के अलावा अगर आप देखोंगे तो company ने यहाँ पर कुछ acquisition करने के लिए अपनी debt को increase किया अगर cost of borrowings देखें तो company की decrease हुई है basically जो interest पर किया जाता है वो 6.7% रह गया है वहीप अगर आप देखेंगे cash flow position काफी अच्छी थी free cash flow जो movement था वो भी अच्छा था net debt to EBITDA का ratio company ने बताया है जो कि यहाँ पर decrease होता बाद देखें को मिला है यह सारी चीज़े cash flow की position भी company की बड़ी है free cash flow भी बड़ा है free cash flow to EBITDA भी बड़ा है अगर आप देखते हो ESG concerns है जो basically company ने अपने वो environment social responsibility के लिए जाते हैं उसमें ज्यादा कुछ है NECSR activities है Outlook के बार में हमने करन अड़ाइनी का वैसे भी management पढ़ लिया था जो यहाँ पर कितना कितना improvement है वो आप वापस देख लीजिए अगर आप देखते हो यहाँ पर बोर्ड ने जो dividend दिया है जो 20% PAT की यहाँ पर dividend की policy है net debt to EBITDA का ratio है वो 3.35 times रहेगा free cash flows यहाँ पर 5,6,000 करोड रहेंगे capex company जो करेगी वो 1,100 से 3,500 करोड के capex करे जाएंगे EBITDA यहाँ पर मैं already बचा चुका हूँ यहाँ पर margins में यहाँ पर company boldery की थोड़े बात grow करेंगे वही पर अगर आप देखेंगे तो बाकी सारी जो चीजे है port revenue 30% growth का target logistics में 57 overall 34% growth का target है और वहीं पर volumes की बात करेंगे तो 29% growth का target है तो double digit growth का यहाँ पर company का target है तो यह सारी चीजे है और अम लोग already काफी जो discussion है यह कर चुकिए मूंजड़ा पावर पोर्ट धाम रा पोर्ट यह सारी चीजे अगर आप एक एक को देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं देखिए मैं आपको already बता चुका हूँ कि यहाँ पर Q on Q जो performance है वो अगर आप देखोगे तो company की decrease हुई है बट Y on Y performance company की अच्छी रही है अब यहाँ पर अगर हम बात करते है company के overall यहाँ पर net worth और revenue की और यहाँ पर price to book ratio और यहाँ पर हमारे target price की तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ चलिए अगर मैं PE ratio की बात करूँ तो PE ratio जो अभी बैठ रहा है वो करीबन 32 का बैठ रहा है और PB ratio जो बैठ रहा है वो करीबन 5 का बैठ रहा है तो यहाँ पर valuation थोड़ी high है बट यहाँ पर overall यहाँ पर जो results है उसने काफी अच्छा perform किया है तो उसके कारणने का आपको अच्छी खासी तेजी देखनों मिल सकती है वापस साड़े 900 रुपए तक के आपको यहाँ पर target देखनों मिल सकते है यह हमारा एक short term target है वहीं पर अगर हम long term target की बात करें तो 1100 रुपए का हमारा target है और यहाँ पर shareholding pattern की बात करें promoter का stake सेम रहा है FII's ने अपना stake बढ़ाया है अगर हम देख ले तो FII's में कितने लोगों ने अपना stake बढ़ाया है तो यहाँ पर जो European अगर आप देखोगे यहाँ पर किसी बड़े आदमी ने अपना stake नहीं बढ़ाया है और वहीं पर अगर हम DII's की बात करते है तो DII's के अंदर यहाँ पर LIC ने अपना stake कम किया है और government का stake भी यहाँ पर कम हुआ है और वहीं पर public shareholding obviously बढ़ गई है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे Monarch Network का पहले stake था जो अब नहीं रहा है overall यहाँ पर shareholding pattern से कुछ खास insight नहीं है promoter pledge की बात करें तो 15% अभी भी promoter का यहाँ पर share pledge है जो overall company चारी decrease करने के लिए बट यहाँ पर अभी भी और pledge बाकी है और वो decrease होगा वहीं पर resistance और key levels अगर technical की बात कर लेते हैं यहाँ पर अच्छे कास है यहाँ पर अगर आप देखोगे तो target आपको जो देखने को मिल सकते हैं वो यह है कि मैंने जैसे की बताया कि 9500 रुपे तक कि आपको वापस target एक बात देखने को मिलेंगे और यह जो performance है यह काफी अच्छी रही है और यहाँ पर हम लोग अगर देखते हैं कि जो long term target है मेरा वो 1000 रुपे के लगबग long term target रहेगा तो यह था हमारा डानी sports पर पूरा insight पूरा analysis सारी चीज़े हम लोग ने discuss कर ली है stock tips, stock analysis, shareholding pattern, company का business management के comments, future growth F522 के लिए काफी strong है बोड ने dividend announce किया, एक important खबर यह भी है कि company के जो CFO है उन्होंने resign कर दिया है दीपक मैश्वरी जी थे, तो इसका थोड़ा बहुत impact देखने को मिल सकता है, overall result काफी positive है एक अच्छी खासी rally देखने को मिल सकती है, short term के लिए अगर हम बात करें, एकदम near term में, एक दो दिन के अंदर यहाँ पर 800 रुपय तक के levels वापस देखने को मिल सकते है तो इस सारी चीज़े है, overall result काफी अच्छे थे, वीडियो देखने को धन्यवाद, शेर कीज़े, अडानी पोर्ट्स का वीडियो सबी के साथ